नए साल अच्छे से बीते, घर में धन धान्य की कमी ना हो, इसके लिए वास्तुशास्त्र के अनुसार आप कुछ पेड़ पौधे अपने घर में लगा सकते हैं। पेड़ पौधे आपके जीवन को अच्छा बनाने में, पीसफुल बनाने में मदद करते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ पेड़ पौधे लगाने से ही धन धान्य की प्राप्ति होगी, लेकिन सदियों से, प्राचीन काल से ये पेड़ पौधे हमारे मनुष्य के जीवन का एक अभिन्न अंग हैं। इन प्लांट्स को अगर आप नए साल में अपने घर में लगाएंगे तो इससे खुशियां ज़रूर आएंगी। जिसमें सबसे पहला जो प्लांट है वह है क्रेसुला। क्रेसुला अभी पचास रुपये में आपको नर्सरी पर मिल जाएगा। इस पौधे को आप घर में लगाइए। क्रेसुला के पौधे को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, हल्की सनलाइट में इसे लगाइए। इसे लकी प्लांट के रूप में भी लोग आजकल ग्रो करने लगे हैं। क्रेसुला को छोटे कंटेनर में लगाया जाता है। इसके देख रेख का कंप्लीट वीडियो चैनल पर है, दूसरे चैनल पर लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। ये है मनी प्लांट। इससे तो सभी परिचित हैं कि मनी प्लांट को अपने घर में ज़रूर स्थान देना चाहिए। यदि आपके पास जगह ज़्यादा है तो आप ज़मीन में लगा सकते हैं, जगह कम है तो छोटे कंटेनर में लगाइए। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए कि मनी प्लांट कभी भी नीचे की तरफ इसकी बेलें नहीं गिरनी चाहिए या ज़मीन में नहीं फैलनी चाहिए। इसको हमेशा ऊंचाई के तरफ बांध करके, यानी ऊपर के तरफ बांध करके ही आप लगाइए। यदि आपके पास जगह की कमी नहीं है और धूप बराबर मात्रा में आता हो तो आप अनार के पौधे को भी अपने घर में लगा सकते हैं। अनार के पौधे को घर में लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। अगला जो पौधा है ये है डॉलर मनी प्लांट। ये पौधे बहुत छोटे से कंटेनर में और कम पानी में बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। मैं आपको बता दूं कि जो क्रेसुला अभी मैंने आपको दिखाया उसे और इस प्लांट को, डॉलर मनी प्लांट को कम पानी की आवश्यकता होती है। ज़्यादा पानी में ये पौधे ख़राब हो जाते हैं, लेकिन घर में लकी प्लांट की तरह इन पौधों को ग्रो किया जाता है। आप भी अपने घर में इन पौधों को ज़रूर लगाएं। इनकी छोटी से छोटी कटिंग भी लग जाती है। पेड़ पौधे माहौल को पॉजिटिव बनाने में, मानसिक शांति देने में मदद करते हैं। ये जो पौधा है ये है स्नेक प्लांट, सेंसेवेरिया के नाम से आपको नर्सरी पर मिल जाएगा। हवा में विषैले विषाक्त गैसों को शुद्ध करने में ये मदद करता है और नासा द्वारा रिकमेंडेड है। इसको अपने घर में आपको ज़रूर स्थान देना चाहिए। इसको छोटे बड़े किसी भी तरह के गमले में आप लगा सकते हैं। इसे किचन में, वॉशरूम में, अपने लिविंग एरिया में कहीं भी रख सकते हैं। ये जो पौधे होते हैं जैसे क्रेसुला है या फिर अभी जो मैंने आपको दिखाया, ये सारे पौधे आपके घर के माहौल को शुद्ध करने में मदद करते हैं, कहीं ना कहीं हेल्प पहुंचाते हैं। इन पौधों को ऐसे जगह पे रख दीजिए जहां थोड़ी फिल्टर्ड सनलाइट हो। कम पानी में ये पौधे बहुत अच्छे से चलते जाते हैं। साथ ही साथ जब बहुत ज़्यादा थकावट होती है तो आप इन पौधों के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कीजिए, जिससे आप देखेंगे आपको मानसिक शांति का अनुभव हो रहा है। ये है तुलसी जी का पौधा।
तुलसी जी की किसी भी वैरायटीज़ को आप लगा सकते हैं, रामा, श्यामा और भी बहुत सारी वैरायटी आती हैं। ठंड में अक्सर तुलसी जी का पौधा सूखने लगता है। यदि आपके साथ भी ये समस्या हो रही है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप देख लीजिए कि तुलसी जी को किस तरीके से अभी हरा भरा रखना है। तुलसी के पौधे का काढ़ा भी आप बना के पी सकते हैं। यदि इनके ऊपर मंजरियां हो गई हैं तो मंजरियों को ज़रूर तुरंत हटा दीजिए और उसे चाय में डाल करके बॉयल करके पीजिए। लाल गुलाब के पौधे को अपने घर में ज़रूर लगाना चाहिए। लोग कहते हैं कि लाल गुलाब लक्ष्मी का प्रतीक होता है। इसके फूल को घर की दक्षिण पश्चिम दिशा में लगाना चाहिए। दक्षिण यानी कि साउथ और पश्चिम यानी कि वेस्ट। इससे घर में सुख समृद्धि बरकरार रहती है। रबर प्लांट एक बहुत ही अच्छा एयर प्यूरिफायर प्लांट है। रबर प्लांट को आप अपने घर में ज़रूर स्थान दीजिए और ये इन पौधों को आप अपने बेडरूम में भी रख सकते हैं। यह है एरिका पाम। एरिका पाम एक एयर प्यूरिफाइंग प्लांट है। इसे आप अपने घर में स्थान दीजिए। इसे आप शेड एरिया में ग्रो कर सकते हैं गर्मियों में, लेकिन विंटर में आपको हल्की धूप में इसे रखना होगा। एरिका पाम एक बहुत ही अच्छा हवा को शुद्ध करने वाला पौधा है और लकी प्लांट भी है, क्योंकि बांस के जितने भी पौधे होते हैं वो लकी प्लांट की तरह हम अपने घर में ग्रो करते हैं। जैसे लकी बम्बू पर मैं कई बार आप वीडियो शेयर कर चुकी हूँ, लकी बम्बू का प्लांट भी आप अपने घर में लगा सकते हैं। तुलसी जी के पौधे को आपने जहाँ भी लगाया है इस बात का विशेष ध्यान रखें, वहाँ पर गंदगी ना हो और तुलसी जी के पास आप शमी के पौधे को ग्रो कर सकते हैं। अभी वीडियो में आगे मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से शमी के पौधे को तुलसी जी के पास ग्रो किया जा सकता है और शमी की पूजन भी करी जाती है। अक्सर शनिवार के दिन शमी के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दिया जलाना बहुत ही शुभ माना गया है। हवा से हानिकारक तत्वों को सोख लेता है रंग बिरंगी पत्तियों वाला क्रोटोन। ऐसा माना जाता है कि इन्हें बेडरूम में रखने से घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है। क्रोटोन के पौधे में हवा को शुद्ध करने की अद्भुत क्षमता होती है और यह हवा में मौजूद हानिकारक तत्वों को सोख लेता है। इस पौधे को अभी आप अपने घर में लगा सकते हैं। इसकी केयर किस तरीके से करनी है इस पर भी कंप्लीट वीडियो मेरे एवरग्रीन वाले चैनल पर है, आप जा कर के देख सकते हैं। क्रोटोन के पौधे को आप बेडरूम में, लिविंग एरिया में, किसी भी जगह पे रख सकते हैं। ये बहुत ही लो मेंटेनेंस वाला प्लांट होता है और ये एक मानसिक शांति देने वाला भी प्लांट है, क्योंकि इसकी जो रंग बिरंगी पत्तियां होती हैं वो आपको अट्रैक्ट करती हैं, आकर्षित करती हैं। इसे आप सकारात्मक ऊर्जा के लिए अपने बेडरूम के किसी भी कोने में रख सकते हैं और सबसे अच्छी बात है कि ये अपने आसपास के माहौल को शुद्ध रखता है। इसी तरीके का पौधा ये एग्लोनिमा भी है। एग्लोनिमा की कोई भी वैरायटी आप अपने घर में क्रोटोन की तरह ही ग्रो कर सकते हैं।
अगला पौधा है शमी का पौधा। यदि आपके पास ज़मीन में जगह है तो आप ज़मीन में ग्रो कर सकते हैं, अपने घर के मेन एंट्रेंस पर लगा सकते हैं या मेरी तरह आप बालकनी में ग्रो कर सकते हैं। शमी का पौधा लगाने की सही दिशा वास्तुशास्त्र के अनुसार जो है मुख्य द्वार पर माना जाता है, लेकिन क्योंकि हम अपार्टमेंट में रहते हैं, आजकल मुख्य द्वार पर धूप नहीं आती, इसलिए शमी के पौधे को हम बालकनी में आराम से लगा सकते हैं। शनि के नकारात्मक प्रभाव को दूर करने के लिए इस पौधे को घर में लगाया जाता है। यह है अजवाइन का पौधा, इसे भी आप अपने घर में ज़रूर लगाइए। ये पौधा जहाँ लगा होता है वहाँ पर मच्छर वगैरह नहीं आते। बालकनी में चार पाँच ये पौधे लगा लेने चाहिए। स्नेक प्लांट के बारे में यानी सेंसेवेरिया के बारे में पहले मैं आपको बता चुकी हूँ, लेकिन मैं ये दिखा रही हूँ कि छोटे और बड़े किसी तरह के कंटेनर में इसे ग्रो किया जा सकता है। धन्यवाद।